लव जिहाद एक ऐसा विषय जिसको लेकर देश शायद सबसे ज्यादा बटा हुआ है। कुछ लोग इसे समाज के सबसे बड़ी समस्या बताते हैं, वहीं कुछ लोग कहते हैं कि लव जिहाद जैसा कुछ होता ही नहीं है। ऐसे में हमारे साथ बात करने के लिए aanand jakhotiya जी हैं। आप लंबे समय से हिन्दू जनजागृति समिति के माध्यम से लव जिहाद जैसे विषयों पर काम कर रहे हैं। भाई साहब, लव जिहाद जैसा कुछ होता ही नहीं है तो आपने क्यों काम करना शुरू किया लव जिहाद के ऊपर? क्या आवश्यकता क्यों पड़ी इसकी?
इसमें भाई साहब लव जिहाद जैसा कुछ अगर होता नहीं तो आज देश के पांच राज्यों ने इस पर कानून बनाया है। तो कहीं ना कहीं ये गंभीर बात हमें 2009 में ही ध्यान में आई। केरल में इस प्रकार की घटनाएं बहुत अधिक मात्रा में हो रही थी और केरल कोर्ट में जब इस विषय को लेकर एक डिस्कशन हुआ तब लव जिहाद की बात सामने आई। तो ज़मीनी स्तर पर कार्य करते हुए हमने अनेक जगह पर इस प्रकार के मामले देखे थे, अलग-अलग राज्यों में देखे थे और कहीं ना कहीं ये षड्यंत्र हिंदू समाज के विरोध में शुरू है, इसकी भनक तो हमें लग गई थी। लेकिन जब केरल हाईकोर्ट में इन सब विषयों पर लेकर चर्चा हुई तो हमने इसकी गंभीरता ध्यान में ली और इसको डॉक्यूमेंट करने का हमने प्रयास किया, क्योंकि वो समय ऐसा था कि उस समय में हिंदू मुस्लिम भाई भाई या सेकुलरिज्म ये भूत सब पर इतना सवार था कि लव जिहाद की जब हम बात करते थे तो अनेक बार हम हमसे हमारी ओर ही अलग दृष्टि से देखा जाता था कि ये समाज के बीच में कुछ तो भेद निर्माण करने का प्रयास कर रहे हैं। तो हमने पूरे तथ्यों के साथ अलग-अलग समाचार पत्रों में इस विषय को लेकर जो आलेख आए उसके रेफरेंस के साथ, कोर्ट में जो बातें हुई उसके साथ और उदाहरणों के साथ हमने लव जिहाद नाम का ये पहला ग्रंथ लिखा, क्योंकि हम ये चाहते थे कि प्रेम तो प्रेम है और प्रेम की परिभाषा हिंदू समाज को किसी ने सिखाने की आवश्यकता नहीं है, जो प्रकृति पर भी प्रेम करता है। लेकिन प्रेम की आड़ में अगर आतंकवाद चल रहा है, प्रेम की आड़ में अगर छलावा चल रहा है, तो उसके विषय में बेटियों को जागरूक करना चाहिए। तो यही सोचकर एक जागृति के लिए हमने पहला ये ग्रंथ निकाला और आज तो पूरा समाज वो अनुभव कर रहा है, प्रतिदिन ऐसी घटनाएं आज सामने आ रही हैं।
नहीं, लेकिन कहते हैं कि ये तो हिंदूवादी फांसीवादी सरकारें हैं, इसीलिए इन्होंने लव जिहाद का कानून बना दिया है। और प्रेम तो हिंदू हिंदू के बीच में भी होता है, प्रेम हिंदू मुस्लिम के बीच में भी होता है, ऐसा ही प्रेम हिंदू मुस्लिम के बीच में भी हो सकता है। तो आपको क्या ऐसा अनुभव आया कि आपको लगा कि नहीं ये जिहाद है, ये षड्यंत्र के तहत किया जा रहा है, खतरनाक है? ऐसे कौन से अनुभव रहे हैं आप?
जी जी। देखिए, इसमें बेसिकली प्रेम प्रेम ही होता है, लेकिन अगर प्रेम प्रेम ही है तो आप आपकी पहचान क्यों छुपा रहे हो, नाम क्यों बदल रहे हो, कलेवा क्यों लगा रहे हो, तिलक लगाकर आप ये दिखाने का क्यों प्रयास कर रहे हो कि हम हिंदू हैं? और दूसरा पक्ष लीजिए, अगर कोई हिंदू है और मुस्लिम युवती के साथ उसका प्रेम हुआ तो उसको तो जीने का भी अधिकार नहीं है, तुरंत उस पर अटैक हो जाता है, उस पर हमले हो जाते हैं और वो प्रेम तो कोई स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है।
तो ये जो छलावा है और फिल्म इंडस्ट्रीज़ के माध्यम से, बॉलीवुड के माध्यम से बार-बार इसी प्रकार के पेयर सबके सामने रखे गए कि मुस्लिम एक्टर है और हिंदू युवती है, तो कहीं ना कहीं वहाँ से वो शुरुआत हुई और उसका प्रभाव हिंदू समाज पर इतना हुआ कि हिंदू समाज भी यही सोच रहा था कि भाई प्रेम प्रेम ही है। लेकिन ये जब सब हम बातें देखते हैं, प्रेम में देखिए समर्पण है, प्रेम में त्याग है, एक दूसरे का विचार है। अब यहाँ पे कहाँ समर्पण है, कहाँ त्याग है? और आपकी शुरुआत ही अगर फंसा कर है तो आगे क्या होना है ये निश्चित है। और जो इस्लाम की विचारधारा है, आज तक का जो इतिहास हम अनुभव करते हैं, चित्तौड़ में हो, महाराणा प्रताप के समय में रानी पद्मिनी हो, अनेक महिलाओं ने जोहार कर दिया। 1990 में कश्मीर में क्या हुआ, देश का जब विभाजन हुआ तब हमारी माता बहनों पर क्या बीती। तो इन सब इतिहास का हम आकलन करें तो हम ये निश्चित कह सकते हैं कि ये प्रेम नहीं है, ये जिहाद है।
आप इतने लंबे समय से अगर इस विषय पर काम कर रहे हैं तो आप बहुत सारी लड़कियों के संपर्क में आए होंगे, बहुत लोगों से आपकी बात हुई है। कैसे होता है ये, शुरुआत कैसे होती है और किस तरह कैसे लड़कियों को रिझाया जाता है, लड़कियां किस तरह लड़कों के संपर्क में आ जाती हैं?
इसमें मुख्य रूप से इस विषय में पहले तो मुसलमान युवकों को आकर्षित करने के लिए कुछ जो धर्मान मुसलमान हैं या मदरसाओं के माध्यम से कुछ लड़के जो है वो चिन्हित किए जाते हैं जो इस प्रकार का काम कर सके। चिन्हित करके उनको जो भी आवश्यक सुविधाएं हैं, फिर उनको महंगी मोटर साइकिल देनी हो या और कुछ उनके लिए आवश्यक चीज़ें देनी हो, तो वो सब जो सुविधाएं हैं वो उपलब्ध कराई जाती हैं। बाकायदा हमने हमारी जो पुस्तक है तो हमें एक इसी प्रकार से इस्लामिक संस्था के द्वारा प्रकाशित किया गया एक रेट कार्ड मिला था, जिसमें अगर ब्राह्मण की बच्ची है तो ज़्यादा पैसे मिलेंगे, सिख बच्ची है तो ज़्यादा पैसे मिलेंगे। मतलब लव जिहाद में फंसाने का गाड़ी और सुविधाएं तो मिल ही रही थी, साथ में फंडिंग भी हो रहा था कि हम पूरी व्यवस्था आपकी करेंगे, बस आपको ये करना है। तो शुरुआत यहाँ से होती थी, धीरे धीरे ये सब बातें ध्यान में आने लगी। तो फिर उन्होंने इसमें दूसरा तरीका उपयोग किया कि भावनाओं का, स्वाभाविक युवा अवस्था में एक प्रेम की, आकर्षण की भावना होती है, उसका उपयोग करके पहले मिलना जुलना, फिर कहीं होटल पे बुलाकर दुष्कर्म करना, और दुष्कर्म करके उसका जो चित्रीकरण, फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी होती है, उसका उपयोग जो है वो ब्लैकमेल करने के लिए करना। तो ये लंबे समय से चल रहा है। दूसरी और दो तीन बातें हमने इसमें देखी कि जो रिचार्ज सेंटर है, रिचार्ज सेंटर पर आज तो ऑनलाइन बहुत सारी चीज़ें होगी, लेकिन कुछ समय पहले की बात ये थी कि रिचार्ज के लिए हम किसी शॉप पे जाते थे। तो इस रिचार्ज सेंटर में युवतियाँ जो भी नंबर अपना देती थी, ये नंबर कलेक्ट किए जाते थे। उस नंबर के आधार पर उससे उनसे मैत्री करना और आगे की बातें ये होती थी। तो ये बातें और, और एक अलग एंगल हमने इसमें ये देखा कि वशीकरण का। तो वशीकरण का उपयोग करके उन्होंने युवतियों को अपने झांसे में लेने का प्रयास किया।
वशीकरण मतलब क्या, कैसे?
वशीकरण अगर हम देखें तो हमारे वेदों में अलग-अलग तरह के तंत्र, मंत्र और विद्याएं हैं। तो कहीं ना कहीं जिस प्रकार से हम कहते हैं कि जहाँ पॉजिटिव है वहाँ निगेटिव है, जहाँ प्लस है वहाँ माइनस है, तो जहाँ पे दैवी ऊर्जा है वहाँ पे नकारात्मक ऊर्जा भी है। और सुर असुर का संग्राम तो हम देख ही, देखते ही आ रहे हैं कि इसके उदाहरण अनेक मिलते हैं। तो वशीकरण एक तरह की तंत्र मार्ग की विद्या है जिसका प्रभाव करके व्यक्ति को वश में लिया जाता है। उसका होश नहीं रहता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, क्योंकि ऐसी कुछ घटनाएं हमने देखी। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में एक लड़की को ऐसे ही लव जिहाद के मामले में फंसाया गया। बड़े घर की बेटी थी वो और साधारण एक युवक के साथ वो भागकर जाने के लिए तैयार हो गई। माता-पिता को मानने के लिए वो तैयार नहीं थी। तो हमने सोचा ऐसा क्या हो गया कि एक दिन में माता-पिता से वो दूर जा रही है। तब हमें थोड़ी भनक लगी कि कहीं ना कहीं ये अघोरी विद्या का उपयोग इस बच्ची पर किया गया है। तब नारी निकेतन में वो थी, हमने रिक्वेस्ट करके उनकी माँ के साथ जब मिलना हुआ और उसके शरीर पर जो ताबीज बांधी हुई थी वो जब निकाली गई, आप आश्चर्य करेंगे वो लड़की ये कहने लगी कि मैं यहाँ कैसे आई, किसने मुझे यहाँ पर लाया। और वो माता-पिता को जाकर उनके नज़दीक चली गई और उनके साथ वो परिवार में गई, बाद में उसकी विवाह हुआ। तो ये प्रभाव क्या होता है ये हमने प्रत्यक्ष देखा। ये एक उदाहरण नहीं, अनेक उदाहरणों में देखा। तब बार-बार ये बात ध्यान में आई कि कहीं ना कहीं ऐसे अगर लव जिहाद पूरा नहीं हो रहा है तो अघोरी विद्या कर का, विद्या का उपयोग करके क्यों ना किया जाए। तो वो बातें शुरू हो गई। तो ये वशीकरण के अनेक उदाहरण हमने इसमें देखे हैं।
तो इसका फिर उपाय क्या है, इससे बचाया कैसे जा सकता है?
इसमें हमने हमारा जो लव जिहाद का किताब है तो उसमें उसके अलग-अलग उपाय दिए हैं। उसमें मूल रूप से ये है कि अगर शरीर पर कोई धागा, कोई ताबीज़, कोई चीज़ अगर बांधी गई है वो इमीडिएट निकाली जाए, उसको जला दिया जाए। दूसरा हमने ये देखा कि जब ये बातें हिंदू समाज को पता चलने लगी तो जिहादियों ने इस पे और एक अगला तरीका ये किया। मोबाइल के अंदर जो बैटरी निकलती है वहाँ पर यंत्र रखना उन्होंने शुरू किया। तो आप ढूंढ कर भी आपको कुछ नहीं मिल रहा है या पर्स में कुछ तो छुपाया जा रहा है। लेकिन बाद में ये बातें भी ध्यान में आई। तो इस पे उपाय यही है कि इस प्रकार का यंत्र या कोई ताबीज़ हो, कोई धागा हो, अगर बच्ची के बदन पर कहीं पर भी है तो वो निकाल के जला दिया जाए। उसके जो कपड़े हैं उस कपड़ों पर, कपड़ों को निकाल कर कपड़े बदले जाएं। उस पर गोमूत्र जो है, गोमूत्र हम छिड़क सकते हैं, गोमूत्र पवित्र है और गोमूत्र के इसमें इस प्रकार से अनिष्ट प्रभाव जो है वो तत्काल निकल जाता है। स्थानीय अगर कोई मंदिर है तो मंदिर में हम बच्ची को लेकर जाएं। तो ऐसे कुछ सरल जो समाधान है इसके वो हमने हमारे ग्रंथ में भी दिए हैं और हमने प्रत्यक्ष अनुभव भी किया है कि ये कारगर होते हैं।
2008-9 में जब आपने ये पुस्तक प्रकाशित की थी उस समय स्थितियाँ बहुत अलग थीं और आज स्थितियाँ बहुत अलग हुई हैं। जैसा आपने बताया पाँच राज्यों ने सरकार ने कानून बना दिया है, लोगों के बीच में जागृति है, रोज बात हो रही है, मगर उसके बावजूद भी मामले नहीं रुक रहे हैं। और क्या करना चाहिए और कौन से कदम उठाने की जरूरत है?
देखिए, कोई संगठन जब जागृति का प्रयास करता है तो उसकी एक मर्यादा होती है और जब व्यवस्था इन सब चीज़ों को ठान लेती है तब बदलाव हो सकता है। आज हम ये कहते हैं कि पांच राज्यों में कानून बना, लेकिन फैक्ट ये है कि आज भी लव जिहाद के केस में कोई भी एफआईआर होता है उसमें ये नहीं लिखा जाता है कि ये लव जिहाद है। एक तो अपहरण का केस लगाया जाता है या आ, कुछ चोरी का लगाया जाता है, ऐसे करके ये हो रहा है। तो ये चीज़ें डॉक्यूमेंट ही होने नहीं दी जा रही है, क्योंकि लव जिहाद से आप लिखेंगे नहीं तब कोई भी ऐसा रिकॉर्ड ही सामने नहीं आएगा कि लव जिहाद में कितना नुकसान हुआ है। तो हमें ये लगता है कि कहीं ना कहीं जो साथ इस अभियान में और इस षड्यंत्र को देखते हुए लगनी चाहिए, प्रशासन की ओर, सरकार की ओर से हो, न्याय व्यवस्था की ओर से हो, तो वो बढ़ना चाहिए। मैं कुछ आंकड़े जब हम देखते हैं तो नेशनल क्राइम ब्यूरो ने आंकड़े प्रकाशित किए थे कि कितनी महिलाएं या बच्चियां पिछले चार वर्षों में लापता हुई। तो एमपी के मेरे पास आंकड़े हैं, एमपी में पिछले तीन वर्षों में लगभग साठ हजार से भी अधिक महिलाएं जो है वो लापता हुई है। अब ये क्या हुआ? ये आंकड़ा छोटा नहीं है। आज दिल्ली का कंडीशन ये है, प्रतिदिन छः बच्चियां जो है वो लापता हो जाती है। तो कहीं ना कहीं इन सब विषयों में प्रशासनिक तौर पर कड़े निर्बंध होना, कानून होना, सख्त कानून होना, और वो कानून जो है एक नेशनल लेवल पर कानून बनने की आवश्यकता इसमें है। दूसरा पहलू जो है इसमें जागृति का, तो आज सेकुलरिज्म का भूत इतना है कि घर परिवार में ना बच्चियों को हिंदू संस्कृति के बारे में बताया जाता है, ना इस्लाम के बारे में बताया जाता है। जब बच्ची कोई भी प्रेम विवाह में ये करती है तो हम सबसे पहले यही बताते हैं कि विवाह के बाद आपके अधिकार क्या है। विवाह के बाद अगर आप लव जिहाद में भले ही आप मान रहे हैं कि मेरा अब्दुल वैसा नहीं है और आप उसके प्रेम में वहाँ जा रही है, लेकिन आपके अधिकार क्या है ये आपको पता है क्या? अक्सर इन सब इसमें स्पेशल मैरिज एक्ट जो है उसके अनुसार शादी नहीं होती है, मतलब उसके अनुसार वो शादी नहीं करते हैं। और इसमें वो जो निकाह किया जाता है, तो अगर हिंदू बच्ची इस प्रकार से उसमें आ रही है तो उसको अगर उसका पति चला जाए, उस पति के प्रॉपर्टी से एक रुपया भी मिलने का अधिकार नहीं है।
क्योंकि उनको तो चार चार विवाह वो कर ही सकते हैं। तो लीगली भी आपको आपके संस्कार छोड़कर वहाँ पे गौ मांस खाना पड़ेगा, गौ मांस बनाना पड़ेगा, आपको वहाँ हलाला अगर तलाक होता है तो हलाला से ये करना पड़ेगा और आपको आयतें पढ़नी पड़ेगी। मतलब आपको आपकी धर्म संस्कृति और सब न्योछार कर देना पड़ेगा। पूरा जो परिवार है वो आपका उपभोग ले सकता है और ये सब होने के बाद आपको एक रुपए का भी अधिकार वहाँ पर नहीं है। तो ये बातें जो है आज इस पर चर्चा होने की आवश्यकता है कि ताकि बच्चियाँ ये समझें कि प्रेम में अंधा होकर हम किस खाई में जा रहे हैं। और दूसरा, अपने संस्कृति के बारे में जानकारी नहीं है, अपने धर्म के विषय में जानकारी नहीं है। तो इस कारण ये होता है कि ना भगवान का आराधना होती है, ना कोई स्तोत्र या गीता का पाठ होता है, तो कोई ऊर्जा का संरक्षण ही नहीं है, तो तुरंत वशीकरण और ये चीज़ें प्रभाव कर जाती है। तो इसमें मूल रूप से जागृति समाज के स्तर पर आए। हम सब जगह यही आह्वान करते हैं कि आज भी हम सभी त्यौहार मना रहे हैं, तो त्योहारों में अलग-अलग कम्युनिटी के प्रोग्राम होते हैं। होता क्या है उसमें? एंटरटेनमेंट करते हैं हम। आज इतनी बच्चियां फंस रही है, उसके बाद उन्होंने विवाहित महिलाओं को भी एटीएम के नाम से उनको भी, उनका भी उपभोग करना शुरू कर दिया। तो आज समाज का दायित्व नहीं बनता है कि इस प्रकार के एंटरटेनमेंट के कार्यक्रम रोक कर हम इस विषय में जागृति करें। तो आज समाज के स्तर पर या अलग-अलग संस्थाओं के स्तर पर और घर के स्तर पर इन सब विषयों पे चर्चा, बातें, डिस्कशन, ये सब होना आवश्यक है। तो ये होगा तो निश्चित रूप से ये मात्रा जो है वो रुक सकती है।
हमने जन जागृति की बात की, समाज के स्तर पर बात करने की बात की। अब समाज के स्तर पर सुधारने की ज़रूरत क्यों है? समाज के स्तर पर कोई बिगाड़ा तो नहीं गया। उन्होंने तो कभी बड़े बड़े कन्वेंशन नहीं किए, लव जिहाद की ट्रेनिंग नहीं दी, तो हमें क्यों आवश्यकता पड़ रही है कार्यक्रम करके बच्चों को समझाने की, बताने की?
नहीं, ये षड्यंत्र इतनी मात्रा में बढ़ रहा है, इसलिए कैसे है कि आज ये जो षड्यंत्र है इसके अगर पहले से हम देखें तो भारत पर जितने भी आक्रांत आए, जिन्होंने आक्रमण किया, तो इन सभी आक्रांतों ने माले गनीमत के नाम पर हमारे महिलाओं के साथ, युवतियों के साथ अभद्र व्यवहार किए, अमानवीय व्यवहार किए और ये होने के बाद, उन पर अत्याचार करने के बाद, उनका उपभोग लेने के बाद उनको बेचा गया। दो दिनार में बेचा गया, अफगानिस्तान के बाजार में, मंडी में निर्वस्त्र करके उनको बेचा गया। ये इतिहास क्यों हम भूल गए? उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत स्वतंत्र हुआ, उस समय में देश के विभाजन के समय में कितने अत्याचार हुए?
किस प्रकार से माता बहनों के साथ अत्याचार हुए वो हम क्यों भूल गए? अब देश स्वतंत्र हो गया, स्वतंत्रता के बाद हम ये देखते हैं 1990 में कश्मीर की घाटी में साढ़े सात लाख हिंदुओं को कश्मीर छोड़ना पड़ा, लेकिन उस समय में तीन दिन में उनको कश्मीर छोड़ना पड़ा। उस समय में वहां पर जो पोस्टर्स लगाए गए, मस्जिदों से जो घोषणाएं की गई, उस घोषणाओं में ये था कि हमें पंडितों आप कश्मीर छोड़ दो, लेकिन आपकी पत्नियों को, आपकी बेटियों को छोड़कर यहीं छोड़ दो और उनको छोड़कर आपको कश्मीर छोड़ना है। तो उस समय पर भी इसी प्रकार से अन्याय और अत्याचार हुए। और आज अगर हम देखें इस्लामिक स्टेट में, वहाँ पर जिन भी महिलाओं को बंधक बनाकर उन पर अत्याचार होते हैं वो भी अमानवीय तरीके से चल रहे हैं। लव जिहाद की जितनी भी घटनाएं हुई उसमें हमने ये देखा कि प्रेम के नाम पर ये सब बातें शुरुआत होती है, लेकिन टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में बच्ची के नाम से बैंक का अकाउंट बनाकर उससे जो पैसा है वो आतंकी गतिविधियों के लिए उपयोग किया जा रहा है। अहमदाबाद में मोदी जी की एक सभा के इसमें बम ब्लास्ट के प्रकरण में जो पकड़ा गया वो लव जिहादी था और उसने अपने हिंदू प्रेमिका के नाम पर बैंक का अकाउंट बनाया था। अब वो बच्चा और वो जो हिंदू युवती है वो जेल में है क्योंकि उसके अकाउंट से ये व्यवहार हुआ। तो ऐसी लगातार जो घटनाएं हैं, तो हमें अगर हमारी संस्कृति, हमारी धरोहर, हमारी बेटियां ये अगर बचानी है तो निश्चित रूप से इस विषय पर आज समाज ने ही पहल करके जागृति करना आवश्यक है।
लेकिन इस्लाम इतना बड़ा धर्म है, दुनिया भर में फैला हुआ है, ये सारे जिहाद भारत में ही क्यों होते हैं?
अ, नहीं, ये भारत में नहीं तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसी घटनाएं देखने को मिली है। केरल में ये जो मुद्दा हुआ तो अनेक ईसाई जो लड़कियां हैं उनका लव जिहाद में जब कन्वर्ट, कन्वर्ट किया गया तब वहाँ चर्च से ये मुद्दा निकला। लंदन की अगर हम बात करें, लंदन के जो पुलिस आयुक्त थे इयान ब्लेयर उनका नाम है, तो उन्होंने ये बताया कि नाबालिग बच्चियों को प्रेम के झांसे में लाकर इस प्रकार से उनका कन्वर्जन शुरू है और उसके विषय में हम स्कूल और कॉलेजेस में जाकर वहाँ पर अवेयरनेस कर रहे हैं। ये लंदन का 2009 का वहाँ के जो पुलिस कमिश्नर हैं उनका ये स्टेटमेंट है जो हमने हमारे किताब में ये किया है। दूसरा मैं आपको उदाहरण देना चाहूँगा, 2014 में लंदन में ही अकाल तख्त जो है, सिख समुदाय का जो एक फोरम है, तो वो इस विषय में अलर्ट हुआ क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में वहाँ सिख समुदाय की जो लड़कियाँ हैं उनके साथ भी ये लव जिहाद शुरू हो गया था। तो उन्होंने 2014 से वहाँ पर एक्शन लेना शुरू किया। दूसरा, सिख लिबरल पॉलिटिक्स नाम से एक ब्लॉग चलता है, उन्होंने भी उसमें ये लिखा है कि 90 के दशक से ही गुप्त रूप से क्यों ना हो इस प्रकार की घटनाओं का आरंभ हो गया था।
तो अगर हम जागतिक स्तर पर भी देखें तो इस प्रकार के अनेक उदाहरण हैं कि कहीं ना कहीं ये लव जिहाद शुरू है। अब इसमें जो इस्लाम मतलब जो आतंकवादी चाहते हैं वो तो ये चाहते हैं कि दारुल हरब जो है उसका दारुल इस्लाम में उनको परिवर्तन करना है, तो कहीं ना कहीं उनकी प्रतिपूर्ति उसके लिए ही है। आज लव जिहाद नहीं, कितने तरह के जिहाद चल रहे हैं जिसमें लैंड जिहाद है, थूक जिहाद है। ये तो घटनाएं बार बार आ रही है, देश के अलग अलग कोने से आ रही है। तो हमें कितने दिन हम ऐसा विचार करेंगे कि यहीं यहाँ हो रहा है वहाँ नहीं हो रहा है, इसको स्वीकार करके इसके अगेंस्ट हमें खड़ा होना पड़ेगा।
बार बार एक बॉलीवुड की बात आती है, आजकल बॉयकॉट बॉलीवुड भी चल, क्या लगता है आपको इस समस्या में बॉलीवुड की कितनी भूमिका रही है? हमारी जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री है उसने किस तरीके से करा?
जी देखिए, आज यूथ जो है वो पढ़ाई करते करते अगर दूसरी कोई चीज़ करता है तो एंटरटेनमेंट करता है, वो एंजॉय करने का प्रयास करता है। तो दिलीप कुमार ने नाम क्यों बदला? वहाँ से लेकर अलग अलग जो फिल्म आई तो उसमें हमने यही देखा कि वहाँ पर हिंदू प्रतीक हो, हिंदू त्यौहार हो, हिंदू साधु हो, संत हो, इन सब को कलंकित करने का प्रयास हुआ और हर बार ये दिखाने का प्रयास हुआ कि किस प्रकार से जिहादी जो है वो आर्थिक मजबूरी के कारण, गरीबी के कारण वो इस प्रकार की राह पर चले गए। इस प्रकार का दुष्प्रचार जो है वो बार बार किया गया। मैं बहुत पीछे नहीं जाऊंगा, पिछले कुछ दिनों के मैं आपको एडवर्टाइज बताता हूँ, फिल्म की बात तो दूर है, एडवर्टाइज बताता हूँ कि कितना सोच समझकर हिंदू समाज को भ्रमित किया जा रहा है। फैब इंडिया ने एडवर्टाइज निकाला दिवाली के समय पर और उस एडवर्टाइज का टाइटल वो ये देते हैं कि जश्न ए रिवाज। क्यों दिवाली को आप दिवाली नहीं कह सकते? उसके बाद तनिष्क ने एक एडवर्टाइज निकाला, उसमें ये दिखाया गया कि इसी प्रकार से जो हिंदू युवती है उसका मुसलमान के साथ निकाह होता है और गोद भराई की जो हिंदू रस्म है वो उनके परिवार में बहुत आनंद से और उत्साह से की जाती है। अब वस्तुस्थिति ऐसे हमें कहीं पर भी देखने के लिए नहीं मिलती है। लेकिन हमारा यहाँ पर प्रश्न इतना ही था, तनिष्क ने उल्टा क्यों नहीं दिखाया? प्रेम अगर प्रेम ही है तो उल्टा भी दिखा सकते थे, वहां पर हिंदू लड़का दिखा सकते थे और मुसलमान युवती दिखा सकते थे। हमारे यहाँ तो छत्रपति शिवाजी महाराज और महाराणा प्रताप का उदाहरण है कि युद्ध के समय में अगर मुसलमान औरत औरत को लेकर आए तो उन्होंने सम्मान के साथ उनको लौटाया। तनिष्क का ये एडवर्टाइज। दूसरा, समलैंगिक जोड़े को करवा चौथ के इसमें ये दिखाया कि वो करवा चौथ का व्रत कर रहे हैं। होली के समय में ये दिखाया कि भाई हम जो रंग ये कर रहे हैं उससे दूसरा मतलब कोई अगर नमाज पढ़ने के लिए जा रहा है तो उसको कुछ तो समस्याएं हो रही हैं। तो हमारा करवा चौथ है, हमारी दिवाली है, हमारा होली है, तो हमारे हर त्यौहार को, अभी तो कियारा आडवाणी और आमिर खान का एयू बैंक का मुझे लगता है एडवर्टाइज था, उस एडवर्टाइज में ये दिखाया गया कि गृह प्रवेश की जो प्रथाएं हैं, परंपरा है, ये पुरानी है, ये बदल देनी चाहिए और महिलाएं क्यों करे। बीच में तो कन्यादान को लेकर भी ये चल रहा था। तो एक तो हिंदू समाज को धर्म की शिक्षा नहीं है, इसका लॉजिक नहीं पता है, और इस प्रकार के विज्ञापनों के द्वारा बार बार ये दिखाने का प्रयास हो रहा है कि हम कितने अच्छे हैं, हम कितने ग्लोरीफाई हैं और आप कितने पिछड़े हैं, आप पुराने हैं, आप तो बकवास की चीज़ें कर रहे हैं। और एक दो नहीं, सभी एडवर्टाइज से अगर आप वही परोस रहे हो तो इस षड्यंत्र को हमें समझना चाहिए कि ये क्या चल रहा है। तो एक तरह से जब तक हिंदू समाज के मन की आस्था और श्रद्धा कम नहीं होगी तब तक हम उन पर आक्रमण नहीं कर पाएंगे, तब तक हम अपना धर्म और पंथ उस पर थोप नहीं पाएंगे। तो धीरे धीरे फिल्म और बॉलीवुड विज्ञापन हर चीज़ के द्वारा ये हमारे मन से हमारी संस्कृति को मिटाया गया और उनको थोपा गया। और सेक्युलरिज्म के इसी आंधी में आज अनेक बच्चियां जो है वो लव जिहाद का शिकार हो गई। तो इसीलिए कहीं ना कहीं इन सब बातों को आज हमें समझना होगा। बहुत हमारे आ, स्वामी विवेकानंद हो या अलग-अलग महापुरुषों ने यही कहा है, अगर किसी भी समाज को नष्ट करना है तो सबसे पहले उनकी संस्कृति तोड़ दो। संस्कृति टूट जाएगी तो वो समाज जो है वो हमारा गुलाम हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों ने शिक्षा व्यवस्था के माध्यम से जो काम किया वो आज के समय में जिहादियों ने इन बॉलीवुड और एडवर्टाइज और अलग-अलग माध्यमों से हिंदू समाज के संस्कृति पर कुठाराघात किया है, जिसके विरोध में हमें आवाज़ उठाने की आवश्यकता है।
सारे आंकड़े, सारी जानकारी आपके सामने है। तय आपको करना है कि लव जिहाद जैसा कुछ होता है या नहीं होता है। इस तरह के विषयों से जुड़ी और जानकारियां भी हम लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद इसे हमें समय देने के लिए, इतनी गंभीरता से विषय पर चर्चा करने के लिए। अगर आप और इस तरह के वीडियोस लगातार देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके साथ ही हम फेसबुक और ट्विटर पर भी आपके लिए उपलब्ध हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
लगातार जुड़े रहने के लिए Aayudh को सब्सक्राइब ज़रूर करें।